नमस्कार दोस्तों, DECODE EXAM के इस ऑनलाइन पोर्टल पर मैं प्रशांत आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, UP PCS Prelims 2019 के लिए हमने जो टेस्ट सीरीज बनाया है उसी के demo test पेपर में जो हमने Current Affairs के प्रश्न डाले हैं उसी को इस Lecture में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम 10 प्रश्नों को Current Affairs के देख चुके हैं, तो अभी तक अगर आपने उस Lecture को नहीं देखा हो तो आप इस चैनल पे जा कर के उसे देख सकते हैं। तो इस Lecture में demo test पेपर के 10 Current Affairs के क्वेश्चंस को हम इसमें देखेंगे, ठीक है। तो इस Lecture को शुरू करूं उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप UPPCS Prelims के हमारे टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए क्या प्रक्रिया है वो मैं आपको बताता हूं। तो देखिए, सबसे पहले तो आप या तो वेबसाइट पे जा करके DECODE EXAM dot com लिख करके हमारे वेबसाइट पे आप चले जाएंगे, ठीक है। वहाँ पे आपको टेस्ट का आइकन दिखेगा और सारी चीज़ें ऐप की तरह ही रहेंगी। तो मैं ऐप के लिए बता दूं, गूगल प्ले स्टोर पे आप जाएंगे, वहाँ पर जो है मोबाइल में DECODE EXAM लिखेंगे प्ले स्टोर पे, हमारा ऐप आ जाएगा, उसे इंस्टॉल कर लीजिए मोबाइल में। उसके बाद जो है ऐसे आप ऐप को ओपन करेंगे तो आएगा, तो उस पर जो है सेलेक्ट करिए डोंट हैव एन अकाउंट, इस पर क्लिक करिए। इस पर आपसे डिटेल आपकी पूछी जाएगी, नाम वगैरह, उसको भरिए, ओटीपी मोबाइल पे आएगा और जो है आप लॉगिन कर जाएंगे। जब मुख्य ऐप में आप आएंगे तो यहाँ पर जो है आप देखेंगे टेस्ट का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, टेस्ट का। यही सेम प्रक्रिया वेबसाइट के लिए है। अब जब टेस्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ तो आपको ये जो है पेज दिखेगा। इसमें जो है आप देखिए दो ऑप्शन है, attempt Test और बाई नाउ। attempt Test पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा पेज ओपन हो जाएगा और इसमें एक demo test पेपर आपको ऑनलाइन देने के लिए मिलेगा, साथ ही उसकी PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसी demo test में जो हमने Current Affairs के प्रश्न डाले हैं उसे ही मैं इस Lecture में आपको पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। तो attempt Test पर जाएंगे, टेस्ट दे सकते हैं। इसमें रैंकिंग जो है कितना सही किया आपने, कितना गलत किया, सारे आंकड़े जो है दे ये ऐप में मिल जाएगा, ठीक है। अब अगर आप चाहते हैं कि इससे आप जुड़ें तो यहाँ पर बाई नाउ का बटन है, इसको क्लिक करके payment करेंगे। payment करते ही ये जितने लाख हैं टेस्ट सब आपके ओपन हो जाएंगे। अगर आपको इस प्रक्रिया में कोई परेशानी हो तो आप इस नंबर पे जो दिख रहा है 9506742546 पर कॉल या whatsapp करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का काम।
तो केंद्र सरकार ने 19 मार्च 2019 को किसे भारत के पहले लोकपाल के पद पर नियुक्त किया? Who was appointed as the first Lokpal of India by the central government on 19th March 2019? तो जैसा कि मैंने बताया कि इस टेस्ट सीरीज में आपको बाइलिंगुअल क्वेश्चन जो है दिखेंगे, जैसे यहाँ दिखा है, दिख रहा है। हालांकि व्याख्या केवल और केवल हिंदी में होगी, ठीक है। तो व्याख्या बाइलिंगुअल नहीं है, लेकिन क्वेश्चन बाइलिंगुअल है और वो इसी तरीके से दिखेगा जैसे यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। तो प्रश्न पर आ जाते हैं। न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष, न्यायमूर्ति एन वी रमणा, न्यायमूर्ति इंदिरा बनर्जी और जस्टिस इंद्रू मल्होत्रा। तो इसका उत्तर है जो है न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष को भारत का पहला लोकपाल बनाया गया है। तो अब इसकी व्याख्या हम देख लेते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष को भ्रष्टाचार उन्मूलन के लिए सृजित लोकपाल के पद पर 19 मार्च 2019 को नियुक्त किया गया और ये भारत के पहले लोकपाल हैं। अब लोकपाल के बारे में कुछ बातें, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं कि बहुत डिटेल में हम व्याख्या इसमें लिखते हैं, कोई भी पॉइंट छूटने नहीं देते हैं, ठीक है। वो आपके सामने है उसका एग्जाम्पल। लोकपाल स्वतंत्र भारत में अपनी तरह का पहला संस्थान है जिसे लोकपाल व लोकायुक्त अधिनियम 2003 के तहत 13 के तहत स्थापित किया गया है। यह संस्था लोकपाल अधिनियम 2013 के दायरे में आने वाले सार्वजनिक अधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करने के लिए बनाई गई है। छाछठ वर्षीय घोष मई 2017 में सर्वोच्च न्यायालय से सेवानिवृत्त हुए थे तथा 29 जून 2017 से वे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्य हैं। उल्लेखनीय है कि केंद्र सरकार ने घोष के अलावा चार सदस्यों को भारत के लोकपाल कार्यालय में विधिक सदस्य जुडिशियल मेंबर के रूप में और चार अन्य को गैर विधिक सदस्यों यानी नॉन जुडिशियल मेंबर के रूप में भी नियुक्त किया है। अब इसमें और भी जितने डिटेल्स हो सकते हैं इस प्रश्न से जुड़े हुए वो लिखे हुए हैं, आप जो है यहाँ भी पढ़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में PDF का लिंक है, वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं और आप वेबसाइट पर जाकर भी PDF डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में देश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे प्रयागराज से मेरठ के बीच 600 किमी की लंबाई में बनाए जाने की मंजूरी मंत्रिमंडल द्वारा 29 जनवरी 2019 को दी गई। इस प्रस्तावित एक्सप्रेसवे का नाम क्या है?
Gomti expressway, Ganga expressway, Saraswati expressway, Sangam expressway. The longest expressway of the country in Uttar Pradesh which is having a length of 600 km between Prayagraj to Meerut. The approval for the construction was given by the cabinet on 29 January 2019. What is the name of this proposed expressway? Gomti expressway, Ganga expressway, Saraswati expressway, Sangam expressway. Comment करके तुरंत इसका जवाब दीजिए, क्या नाम है? Gomti expressway, Ganga expressway, Saraswati expressway, Sangam expressway. तो इसका उत्तर है बी, गंगा एक्सप्रेसवे। इसकी व्याख्या देखें तो उत्तर प्रदेश में प्रयागराज से मेरठ तक लगभग 600 किमी लंबा गंगा एक्सप्रेसवे 36,000 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा, जो कि 6,506 हेक्टेयर भूमि पर 4 लेन ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे होगा। एक्सप्रेसवे मेरठ से अमरोहा, बुलंदशहर, बदायूं, शाहजहांपुर, फर्रुखाबाद, कन्नौज, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली और प्रतापगढ़ से होते हुए प्रयागराज से जुड़ा, जुड़ेगा। तो इसका पूरा रूट। इसकी स्वीकृति उत्तर प्रदेश कैबिनेट द्वारा 29 जनवरी 2019 को दी गई है। गंगा एक्सप्रेसवे के पहले चरण के पूरा होने के बाद फेज 2 में टिगरी गढ़मुक्तेश्वर से हरिद्वार के निकट उत्तर प्रदेश की सीमा, फिर प्रयागराज से बलिया 314 किलोमीटर का कार्य कराया जाएगा। इस प्रकार अंततः गंगा एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई 1020 किलोमीटर हो जाएगी। अगला, मेरा इंडिया अभियान के तहत किस वर्ष तक देश में मलेरिया को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? By which year under the Mera India campaigning a target has been set to eradicate malaria in the country? 2030, 2035, 2040। तो कब तक का लक्ष्य रखा गया है, कमेंट करके जो है बताइए। तो इसका उत्तर है 2030। इसकी व्याख्या देख लिया जाए। भारतीय मेडिकल अनुसंधान परिषद ने हाल ही में मेरा मलेरिया एलिमिनेशन रिसर्च अलायंस अभियान लॉन्च किया। इस अभियान का उद्देश्य 2030 तक भारत में मलेरिया के रोग का उन्मूलन करना है। उल्लेखनीय है कि भारत ने मलेरिया रोग को नियंत्रित करने में काफी अच्छी सफलता प्राप्त की है। वर्ष 2000 में भारत में मलेरिया के 2.03 मिलियन। तो यहाँ पर देखिए ये आंकड़ा भी लिख दिया गया ताकि आपको जो है मिलियन समझ में आ जाए। एक मिलियन में 10 लाख होता है मामले थे, जबकि 2018 में भारत में मलेरिया के 0.39 मिलियन मामले हैं, तो बहुत कमी हुई। भारत में मलेरिया के मामलों में दो सौ, दो हज़ार से अब तक 80% की कमी आई है। वर्ष 2000 में मलेरिया कारण 932 मौतें हुई थी, जबकि 2018 में मलेरिया कारण 85 मौतें हुई हैं। इसमें 90% की कमी आई है, ठीक है, मौतों में। फिर मलेरिया क्या है इसके बारे में बताया गया है। तो ये केवल प्रश्न ही नहीं, उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं सब बताया गया है। तो मलेरिया क्या है इसके बारे में भी बताया गया है, इसको पढ़ लीजिएगा। हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 2018-19 में भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा रहा? Which country is India largest crude oil supplier in 2018 and 19? तो इसका उत्तर क्या है? कुवैत, ईरान, इराक, सूडान। तो कमेंट करिए जो है। तो इसका उत्तर है इराक, ठीक है। 2018-19 में भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता देश इराक रहा। 2017-18 में इराक ने भारत को 45.74 मिलियन टन कच्चे तेल का निर्यात किया था। 1 अप्रैल 2019 में Directorate General of Commercial Intelligence and Statistics से प्राप्त जानकारी के अनुसार वित्तीय वर्ष 2018-19 में इराक लगातार दूसरे वर्ष भारत को कच्चे तेल का सर्वाधिक आपूर्तिकर्ता देश रहा। तो कहां से ये डाटा उठाया गया है, कौन ये बता रहा है, उसके बारे में भी बताया गया। वित्तीय वर्ष 2018-19 में इराक ने भारत को इतना किया था, ठीक है। वित्तीय वर्ष 2018-19 में सऊदी अरब 40.33 मिलियन टन कच्चे तेल के निर्यात के साथ भारत का दूसरा सर्वाधिक कच्चे तेल का आपूर्तिकर्ता देश रहा। तो पहला इराक, दूसरा जो है सऊदी अरब। संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिबंधों के बावजूद 23.9 मिलियन टन कच्चे तेल के निर्यात के साथ ईरान भारत का कच्चे तेल का तीसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है। भारत को कच्चा तेल निर्यात करने वाले शीर्ष 5 देश, तो इतना डिटेल बताने के बाद जो है अब 60 में तो इराक पहले नंबर पे, सऊदी अरब दूसरे नंबर पे, ईरान तीसरे नंबर पे, संयुक्त अरब अमीरात चौथे नंबर पे और वेनेजुएला पांचवें नंबर पे। अगला, संयुक्त राज्य अमेरिका से भारत ने सर्वप्रथम वर्ष 2017-18 में 1.4 मिलियन टन कच्चे तेल का आयात किया, जो वित्तीय वर्ष 2018-19 में 4 से अधिक बढ़कर 6.4 मिलियन टन हो गया, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। कैंसर तैयारी सूचकांक 2019 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? जबरदस्त सूचकांक है ये। Which place did India get in the cancer preparation index 2019? उन्नीसवां, बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां। तो इसका उत्तर बताइए। उन्नीसवां, बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां। तो इसका उत्तर है उन्नीसवां कैंसर तैयारी सूचकांक। हाल ही में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ईआईयू ने कैंसर तैयारी सूचकांक 2019 जारी किया। इस सूचकांक में 28 देशों की सूची में तो कुल 28 देश रहे, उसमें भारत को 19वां स्थान प्राप्त हुआ। इस सूचकांक में ऑस्ट्रेलिया पहले स्थान पर है, इसके बाद नीदरलैंड, उसके बाद जर्मनी का स्थान है। इस सूचकांक को अग्रलिखित डोमेन के आधार पर तैयार किया गया है: नीति व नियोजन, केयर डिलीवरी तथा स्वास्थ्य प्रणाली तथा गवर्नेंस। ठीक है, विश्व कैंसर दिवस के बारे में अब देखिए यहाँ पे बताया गया है। तो 4 फरवरी 2019 को संपूर्ण विश्व में विश्व कैंसर दिवस मनाया गया। वर्ष 2019 में इस दिवस का मुख्य विषय क्या रहा? I am and I will. इस दिवस को मनाने का उद्देश्य कैंसर के बारे में जागरूकता उत्पन्न करना और रोग के बारे में जल्दी पता लगाने की जरूरत तथा कैंसर के उपचार पर ध्यान केंद्रित करना है। तो ये पूरा जो है देखिए प्रश्न क्या है, लेकिन इससे जुड़ा जो है कैंसर शब्द है, तो विश्व कैंसर दिवस के बारे में भी बता दिया गया। ठीक है, उसके अलावा कैंसर के उपचार हेतु भारत यूनाइटेड किंगडम शोध पहल के तहत समझौता। ठीक है, तो ये भी मतलब ये तीनों चीजें अलग-अलग हैं, लेकिन आपको एक ही जगह जोड़ करके ये दिया जा रहा है। ठीक है, तो उससे रिलेटेड सारी बातें एक जगह मिल गई। प्रश्न एक पूछा गया और दो पन्ने में उसकी व्याख्या दे दी गई। ठीक है, इससे आपका काम बेहद आसान हो जाता है। टेस्ट सीरीज जो है हम लोगों ने इन्हीं सब आधारों को समझते समझते ही जो है बनाया है। अगला, दुनिया के पहले राष्ट्रव्यापी 5G नेटवर्क को अप्रैल 2019 के दौरान किस देश में लॉन्च किया गया? In which country was the world first national wide 5G network launch during April 2019? दक्षिण कोरिया, चीन, वियतनाम, सिंगापुर। तो इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसका उत्तर है दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया जिसे एशियन टाइगर भी कहा जाता है, जो कि विकसित देशों की श्रेणी में खड़ा हो गया है। दक्षिण कोरिया में दुनिया के पहले राष्ट्रव्यापी 5G नेटवर्क को तय योजना से दो दिन पूर्व ही 3 अप्रैल 2019 को लॉन्च कर दिया गया। इस दिन देश की तीन प्रमुख मोबाइल नेटवर्क कंपनियों एसके टेलीकॉम, केटी और एलजीयू प्लस ने प्रातः 11 बजे 5G आधारित मोबाइल सेवाएं प्रदान करना शुरू कर दिया। उससे जुड़े हुए और कुछ तथ्य हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत में हाल ही में किस पौराणिक बौद्ध स्थल से बोधिसत्व की एक प्राचीन आदम कद मूर्ति की खोज की गई है? हरियाणा, तमिलनाडु, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कहां से खोजी गई? तो इसका उत्तर है तेलंगाना सी। व्याख्या देखते हैं। खोजकर्ताओं ने हाल ही में तेलंगाना स्थित फनीगिरी, फड़ीगिरी भी जिसे कहते हैं, में बोधिसत्व की एक आदम कद प्राचीन मूर्ति की खोज की है। माना जा रहा है कि यह मूर्ति पहली शताब्दी ईसा पूर्व की है। मई 2019 में प्रकाशित रिपोर्टों के अनुसार तेलंगाना के सूर्यपेट जिले में स्थित पौराणिक बौद्ध स्थल फनीगिरी की खुदाई में पुरातत्वविदों को बोधिसत्व की एक आदमकद मूर्ति मिली है। इतिहासकारों के अनुसार यह मूर्ति जातक चक्र के किसी बोधिसत्व की है। इस मूर्ति की ऊंचाई 1.73 मीटर और चौड़ाई 35 सेंटीमीटर है। यह देश में प्राप्त सबसे बड़ी चूना पत्थर से निर्मित मूर्ति है। इस मूर्ति को हैदराबाद स्थित सेंचुरी हेरिटेज म्यूजियम में मीडिया प्रदर्शन के लिए रखा गया था। अगले प्रश्न पे आते हैं, अठारहवें पे। हाल ही में यूनेस्को ने निम्न में से किस शहर को वर्ष 2020 हेतु वास्तुकला की विश्व की पहली राजधानी घोषित किया? Rio de Janeiro, Paris, London, Agra. Recently UNESCO has declared which of the following city as the world first capital of architecture for the year 2020? Rio de Janeiro, Paris, London, Agra. तो इसका उत्तर है ए, रियो डी जेनेरियो। ठीक है, तो इसकी व्याख्या देखिए। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को ने हाल ही में ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरियो को वर्ष 2020 हेतु वास्तुकला की वैश्विक राजधानी घोषित किया है। अब इससे जुड़े हुए जितने तथ्य हैं यहाँ पर लिखे गए हैं, ठीक है, PDF डाउनलोड करके आप उसे पढ़िएगा। अगला, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में विश्व बैंक का अध्यक्ष चुना गया? Jim Yong, David Malpass, George Clooney, Kevin Cloner. तो इसका उत्तर है डेविड मालपास। ठीक है, इसकी व्याख्या देखिए।
अमेरिकी वित्त विभाग के डेविड मालपास को विश्व बैंक का तेरहवां अध्यक्ष चुना गया है। विश्व बैंक के कार्यकारी बोर्ड ने आम सहमति से डेविड मालपास को विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में चयनित किया। ठीक है, अब उसके बाद ये पूरा जो है डिटेल, उसके बाद विश्व बैंक समूह के नए एमडी और सीएफओ जो है, ठीक है, इसमें भारत से जुड़ा हुआ मामला है तो इसको देख लीजिए। 12 जुलाई 2019 को विश्व बैंक समूह के अध्यक्ष डेविड मालपास ने भारतीय स्टेट बैंक की एमडी अंशुला कांत को इस समूह का प्रबंधन निदेशक एमडी एवं मुख्य वित्तीय अधिकारी सीएफओ नियुक्त किया। इस रूप में वह विश्व बैंक समूह के वित्तीय और जोखिम प्रबंधन के लिए जिम्मेदार होंगी। ठीक है, तो ये नाम अंशुला कांत बेहद महत्वपूर्ण है। तो आगे बढ़ते हैं। दीन दयाल स्पर्श योजना का संबंध है डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहन देने से, कुष्ठ रोगों के उन्मूलन से, रेलवे स्टेशनों के आधुनिकीकरण से, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका उत्तर है ए, डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहन देने से। आइए व्याख्या देखते हैं। दीनदयाल स्पर्श योजना का संबंध है डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहन देने से। स्पर्श का पूर्ण रूप है डाक टिकटों के प्रति अभिरुचि और शोध कार्य के प्रोत्साहन हेतु छात्रवृत्ति। इंग्लिश में देख लीजिए, scholarship for promoting of aptitude and research in stamps as a hobby. ठीक है, अब इसके बारे में पूरा डिटेल में जो है लिखा गया है, सारी बातें जो है इसे आप जो है पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इससे एक आपको आइडिया भी हो गया होगा कि हमारे demo test में किस प्रकार के प्रश्न रखे गए हैं। तो मिलता हूं इसी तरह के किसी अगले Lecture में। नमस्कार।